हेलो फ्रेंड वेल्कम प्यूरों चैनल डेली स्टॉक तो यहाँ पर हम इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं बी जी आर एनर्जी सिस्टम लिमिटेड कंपने के बारे में कंपनिया क्या बिजनस प्रॉस्पेक्ट हैं कंपने फाइनेशल क्या है और कंपनी के अंदर यहाँ पर निवेश रिया जा सकता या नहीं तो उन सब चीजों के बारे में बात करने वाले में इसी वीडियो में तो यहाँ पर आप वीडियो को एंट तक जरूर देखिएगा और उसके साथ साथ में अगर आपने अभी तक ह राइब जरूर गफर देखिएगा तो यहाँ पर तो सबसे ऑले बात करें कि색 कम्पनी का बिजनस क्या है तो यहाँ पर BGR Energy जो एक ऐसी कंपनी जिसका जो में जो कारोबार है वो यहाँ पर जो कंपनी के में जो प्रमोटर थे वो थे जर्मनी के और यहाँ पर जो है इंडिया के अंदर भी यहाँ पर एक प्रमोटर उनके द्वारा जो है यहाँ पर नुक्लियर सिस्टम के अंदर ज सब्सक्राइब बहुत ही एक्टम प्रिसाइज और काफी स्मॉल सेग्मेंट टिशे में कंपनी काम करती है तो यह आपको पता होना चाहिए अगर कंपनी के आपर मार्केट केप की बात करें तो साथ सो पांच करोड का या पर जो है में इस कंपनी का मार्केट केपिलाजिशन देखने को मिल रहा है जो कि आपर में बताता है कि एक स्मॉल केप स्टॉक है और उसे के साथ साथ में आपर बीटा है इस टेंड करता है रिषय का 1.16 पर 1.16 की रेशियो फां में है जो कि आपर हमें इंडिकेट करता है कि आपर अकर समझ लो इनडाइस के अंदर 1% का को अगर देखते हैं तो वेल्योशन काफी अच्छा है और यहां पर अगर कंपनी के फाइनेशल ट्रेंड पर कंपेरिशन करते हैं तो तो यहां पर जो कंपनी के सब्सक्राइब करते हैं तो पिछले पिछले तीन कौटर में आपर कंपनी किस तरह से पर्फॉमेंस किया है अगर उसका कंपेरिशन करते हैं और उसमें एक अच्छा तरह पॉपीडिमिल स्टेट आता है तो वो मेरे आप से काफी अच्छी बात है और डिया का जो इंवेस्टमेंट है वो है नाम से बरबट से 0.26 परसेंटेज और अगर इसको कंप्राइज भी करते हैं लॉंग इंडिवडिटी के सबसे तो यहां पर जो पॉब्लिक इंवेस्टर्स होते हैं उन लोगों द्वारा इस कंपनी में 24.74 परस है वो काफी अच्छा यहां पर हमें देखने को मिल रहा है तो शेरोलिंग पैट्रिंग के बाद हम यहां पर मूग करते हैं कंपनी के रैवेनिय स्टेटमेंट के यहां पर कंपनी ने पिछले तीन कौटर में किस तरह का पर्फॉमेंस किया है कंपनी किस तरह से काम कर रही ह तो सबसे पहले अगर कंपनी का revenue statement compare करते है मार्च 2021 के according तो यहापर कंपनी total income थी 382 क्रूर रुपीस अगर उसके according देखते हैं तो यहापर 122 क्रूर रुपीस का यहापर कंपनी ने घाटा किया है तो यहापर जिससे में आपको बोला कि company business segmentation काफी जो है प्रिसाइज है और यहापर जो profitability जो company expenditure से काफी जाधा होते है तो उसके करण जो company revenue है वो तो तगड़े देखने को मिली रहे है बढ़ यहापर company business profitability जो company profit margin से वो इतने ज़्याद अच्छे देखने को नहीं मिल रहे है so this is the thing कि यहापर आपको पता होने थी कि before investing in this company June 2021 के according अगर यहापर देखते है तो company total income थी 254 करोड रूपीस अगर उसके हिसाब से देखें तब भी यहापर company ने 56 करोड रूपीस का जो है धाटा किया है so यहापर अगर जून 2021 के recording भी देखें तो यहापर company घाटा जरूर कम हुआ है but यहापर company अभी जो है law stage में आपर हमें देखने को मिल रही है next thing recent quarter के सबसे देखते हैं तो recent quarter basis पर जो है company के जो result यहापर देखने को मिल रहे है recent quarter के सबसे देखें तो September 2021 के अंदर यहापर company करने जो revenue किया है वो काफी तगड़ा यहापर हमें देखने हुआ है 513 क्रोड रूपीस that is comprising of June as well as March quarter में यहापर company ने जितना revenue नहीं किया है उससे भी देखने को मिलता है तो मेरे आपसे जो है काफी बैसरी बात हो सकती है इस company में निवेश करने के लिए next thing अगर यहापर देखते है company return ratios तो return ratios के अंदर सबसे पहला जो ratio आद निकल करात है वह company का return on net worth यापर return on equity percentage तो यह में बदा रही है तो यहापर company यह ली विजिस पर कितना प्रतिशत profit कमा रही है अगर यह जितना जादा हो compared to previous year तो काफी बैसरी बात होती है यहापर company loss कर रही है तो यहापर जो company का ROI percentage है वो यहापर हमें negative trend में देखने को मिल रहे है मार्च 2019 के अंदर 1.57 के अपर यहापर company का ROI percentage था जो कि आपर मार्च 2020 के अंदर हो चुका minus 0.24 percentage और मार्च 2021 के अंदर यह हो चुका है minus 52.29 percentage तो यहापर company का ROI percentage तो यहापर काफी खराप देखने को मिल रहा है next is ROC percentage return on capital employees तो company ROC भी अगर आपर compare करते है तो उसके उपर भी आपर company का जो ROC है जो कि March 2019 में था minus positive में 16.86 percentage मार्च 2020 के अंदर 12.72 percentage as well as March 2021 के अंदर गिर कर हो चुका है minus 27.16 percentage तो यहापर accordingly आपर जो company ROC है वो भी आपको गिरावट में मिल रहा है next is ROC percentage return on asset percentage तो यह में बदर की company पाचा कर मार्केट में जितना भी asset base है उन asset base के उपर यहापर company yearly basis पर कितना procedure profit कमा रही है तो वो था इस company का March 2019 के अदर 0.28 के percentage form में March 2020 के अंदर is minus 0.04 और March 2021 के अदर minus 7.51 के percentage form में यहापर हमें ROC देखने को मिल रहा है leverage ratios देखते हैं तो leverage ratio में जो सबसे खराब सीच लगी कि debt 2PT जो है company का यहापर होना चीए 2 to 1 के ratio form में बट यहापर continuously company जो debt है वो यहापर आपको बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है that is 1.79 के ratio form से 1.81 और 1.81 से March 2021 में बढ़कर हो जो है 2.5 के ratio form में तो यह काफी negative sentiment यहाँ पर हमें देखने को मिल सकता है interest coverage ratio compare कर तो कि यहाँ पर increment phase पर हो तो काफी अच्छी बात होती है बट इस company जो interest coverage ratio percentage है वह यहाँ पर March 2019 के इंदर 1.1 के percentage forming March 2020 के इंदर 0.71 percentage as well as March 2021 के इंदर minus 1.06% का यहाँ पर हमें interest coverage ratio है देखने को मिल रहा है revenue compare कर तो आज जो है आपन 9.95% की बहुत ही बहुत अच्छी तेजी देखने को मिली है 19 रुपे का इसका low था और नियरली 184 अभी भी जो है अपने all time high price से half price पर अवेलेबल मिल रहा है stop loss यहाँ पर अगर आपको लगाना हो तो 92 से 93 का यहाँ पर आप stop loss maintain कर सकते हो so hope करता हूँ कि को BGR energy system limited company का यहाँ पर हमने आपको जिसरे शैनल सिस किया यह इस company financial as well as technical point of view के साब से entry as well as exit वो यहाँ पर आपको अच्छी देपता चल गया होगा अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like, share और my channel को subscribe करना ना भूलिएगा thank you